चोपड़ा एजुकिसन यूटूब चैनल पर मैं हरसाई चोपड़ा आपका हारदे के स्वागत करता हूँ दोस्तों कुछ न्यूज पेपर और सोशल मीडिया पर ऐसा बताया जा रहा है कि नीट पॉस्पॉंट को लेकर संडे को प्राइम मिनिस्टर और कुछ अधिकारियों के साथ मिटिंग हुई थी तो मैं आपको बता दूं कि ये मिटिंग जरूर हुई थी मगर ये नीट यूजी को लेकर नहीं थी ये नीट पीजी को लेकर थी इसमें ये डिसिजन हुआ था कि नीट पीजी की एकजाम चार महने के लिए पॉस्पॉंट कर दी गई है ये ऐसा इसलिए किया गया है कि देश में इस समय चल रहे हालात को सुदारने के लिए MBBS डोक्टर्स की अवेलिबिल्टी जरूरी है मैं आपको बता दूँ कि ये एकजाम अपरेल में होनी थी और एक स्टेट ने तो अपरेल में ही डोक्टर्स को नीट पीजी एकजाम देने के लिए लीव देने से मना भी कर दिया था तो MBBS डोक्टर्स की अवेलिबिल्टी के लिए NEET PG का exam 4 मैंने के लिए ये postpone किया गया है अभी बात करें NEET UG की तो अभी तक ये एक अगस्त को ही होना तै है दोस्तों future का कभी भी मालूम नहीं चलता है आगे क्या हो सकता है ऐसा भी हो सकता है कि situation ठीक हो जाए सभी जल्दी जल्दी exam होकर NEET का exam 1 अगस्त को ही हो हो सकता है ऐसा ऐसी कोई बड़ी बात नहीं है हमने पहले भी देखा ऐसा और ऐसा भी हो सकता है कि postpone भी हो जाए लेकिन अगर आपने अभी ये सोच लिया कि ये exam postpone होगा और आप study में lose हो गए और exam 1 अगस्त को ही हो गया तो सोचो आपके साथ क्या होगा क्योंकि ये तीन मैंने ही selection के लिए important है और इनमें ही आप over confident होकर lose हो जाएंगे तो फिर आपकी इतनी दिन की मैनत पानी में चली जाएगी तो आप जब कोई update नहीं आती है तब तक आप 1 अगस्त के according ही preparation करते रहें दोस्तों ये मेरा कुछ अनववरा है कि हम किसी बात को सूचते कुछ और है और हो कुछ और जाता है मेरी नजर में बहुत से ऐसे बच्चे हैं जिनोंने पढ़ाई छोड़ दी है अभी और वो confident होकर exam तो postpone होगी ही होगी वो अपने future को अंदकार में डाल रहे हैं अभी से क्या आप तो ऐसे बच्चों में सामिल नहीं है एक बच्चे से मैं मिला उसने तो मेरे को फुरा confidence होकर यह है बता दिया कि कब board के exam होंगे कब need का exam होगा postpone क्यों होगा यह पूरा का पूरा calculate उसने पूरा schedule बना रखा है पूरा का पूरा उसने मेरे को समझा दिया कि ऐसे ऐसे need का exam तो होई नहीं सकता एक अगस्त को ऐसे बहुत से बच्चे हैं जो study छोड़ चुके हैं अगर आप भी उन बच्चों में सामिल नहीं हैं तो इस बात का आप फाइदा ले सकते हैं मैं क्या कहना चाहता हूँ आप समझ गए होंगे इस समय आपको एक अगस्त के according आप study करेंगे तो आपको पहुत फाइदा होगा मैं वीडियो के अंत में आप से यही कहना चाहूँगा कि आप अपने दिमाग से दिमाग में एक अगस्त का एकजाम लेकर ही चलें इसी के according ही preparation करें मैं आपको एक बात यहां वादे के साथ कह सकता हूँ कि जो बच्चा नीट एकजाम एक अगस्त के according preparation करेगा और वह हमेशा ही फाइदे में रहेगा चाहे नीट एकजाम पोस्पोंड हो या ने हो अगर पोस्पोंड होगी तो भी उसको फाइदा होगा और पोस्पोंड नहीं होगी तो भी उसको फाइदा होगा आप खुद समझदार है आपका ज़्यादा समय ने लेते हुई बस मैं इस वीडियो को यहीं एंड करना चाहूंगा इधर उधर की फाल्तू न्यूज पर ध्यान ने दे एक अगस्त के अकोर्डिंग ही नीट यूजी की तैयारी करें जो भी कोई अपडेट होगी मेरे चैनल पर आपको अवस्य दी जाएगी आप चैनल सबस्क्राइब करके रखें बेल आइकोन प्रेस करके रखें ताकि जैसे ही मैं कोई वीडियो डालू आप तक पहुँश सके तो दोस्तों ये एक छोटी सी जानकारी थी मिलेंगे नए अपडेट के साथ नए वीडियो में तब तक के लिए जैरिंग